मुंबई से सूरत and back from सूरत टू मुंबई जब हम हाइवे से ट्रावल करते हैं एनेच 48 से तो इस रास्ते में कौनसे-कौनसे खाने की प्लेस अच्छी है और वहां पे कौनसा-कौनसा खाना मिलता है उस बारे में आज का वीडियो होने वाला है आज हम जा रहे हैं सूरत रॉम नभी मंबई और वहां मैं जा रही हूं कुछ शॉपिंग करने के लिए क्योंकि फैस्टिर सीजन अल्रडी आ चुका है तो अगर आपने मेरे शॉपिंग वाले चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजे शॉपिंग विद अलक और यहां पर लाइफ फरसान मलता है प्यॉर वेज जैन फूड भी अवेलेबल है तो चलते हैं अंदर देखते हैं क्या-क्या चीज़े लाइफ मिल रही है और इंपॉर्टन चीज यहां पर क्लीन वाश्रूम्स भी है तो आएए अंदर और देखते हैं कि कौनसी-कौनसी यहां पर अच्छी मिलती है तो मुझे मैंने फ्रेंड ने बताया था कि यहां पर आने के बाद में इनकी जो स्पेशल देशी घी की चलेपी है वो तो जरूर ट्राइक करना और साथ में फाफ्रा भी लेना तो यही चीज़े मैंने मंग वाई यह जो और यहां की पॉपिलर अब लोग देखो ना इतना ज्यादा डिफरेंट है ऐसा फाफ्रा तो मैंने पहले कभी मुंबई में देखा नहीं है एकदम पतले वाले रोल किये हुए है यह फाफ्रा और बहुत ही ज़दा क्रिस्पे बस हाथ लगाते है यह से टूट रहा है और सौगी बिलकुल भी नह चेटनी होती है मैंने थोड़ दिन पहले एक मुंबई के बेस्ट पाफ्रा जलेबी का वीडियो भी किया था अगर आपने मिस्किया हो तो उसका लिंक में आपो डिस्क्रिप्शन में और यहां देरियो आप जरूर देख लेना तो जो वहां पे कच्छे पपीते की चेटनी मिलती है इसे सांबरो बोलते है गुछ राती में वह तो काफी डिफरेंट होती है और यह तो एकदम अलग लग लग दिया अचली इसका लोग देखे मुझे इसा लगा ना कि मूली को ग्रेट करके और उसके उपर रेड चिली पाडर अगरा छिड़के दिया है बट मैंने इसको टेस्ट किया ना इसका लोकी इतना डिफरेंट है और यह फाफ़रा के साथ में एक अलग चीज यहां पर दी हुए है कडी जो कडी तो मैंने पहले कभी ना सुनी ना देखी फाफ़रा के साथ इसले खाते हैं अजवाइन का समय फ्लेवर आरा आए इसमें हिंकी भी खुषबू आरी बहुत ही बढ़िया लग रहा है और कडी का जो हलका सा खटा मीटा सा टेस्ट है उसके जाद तो अलगी लग रहा है और पतला रोल किया होने की वैसे मुझे ब़ुट पसंदाया मजे उत्तेक वाला उत्तना पसंद नहीं है जितना यह मुझे अच्छा लग रहा है जो देसीगी की जलेवी है इसको भी खाके देखते है वाव एक दम बढ़िया देसीगी का फ्लेवर आरा रहा है इसके नोर एक्दम रसीदी जलेवी है एक्दम जूसी है स्वीट भी एक्दम सही है बहुत जाधा स्वीट नहीं है कोड़े स्वीटर सईट पर है बाथ ही अच्छी लग रही है और जो सांबरो में बता रही थी नापको एक बार इसको भी टेस्ट रहनी है यह जो मुंबई में आपके नियों पर बोस्ते शियो लुक्छे ने बढ़ पीते वाले उससे बिदू भी एक और चीज है जो में फ्रेंड ने मुझे बताई यहां पर बहुत अच्छी है वहां पर मिलती हुआ होटेल जलाराम काठिया वाडी जो हैंका रेस्टरांट तो है और साथ में यहां पर स्वीट शॉप भी है और जैसे मुझे मेरे फ्रेंड ने बताया था और मुझे फाफ तो पता चली रहा है कि गुड़ तो इसमें जरूरी होगा तो इसको ट्राइब करके देखेंगे गी की बढ़िया जिसमें खुश्बू आती जो रिलीज हुआ बनाते वाग नट्स इसमें क्रंची है फ्रेश है और जैसे मैं आपको पता है यह गुड़ जैसे बना हुआ है जो स्वीट यह बहुत हलका सा स्वीट है जर्स राइट मुझे ऐसे ही पसंद है मुझे ज्यादा ओवर जो स्वीट होती चीज़े वह अच्छी नहीं लगती है तो इन्होंने मुझे बताया कि यहां पर यह सुखडी करके एक कोई अलक स्वीट है जो बहुत ही पॉपिलर ह गेहूं के आटे और गुड से बनाई गई यह चीज यह भी काफी डिफरेंट है क्वाइट फ्लेवर फुल और एकड़म नुट्रिश्यस है क्योंकि गेहूं के आटे से बनाई गई है तो इसको भी जरूर ट्राइक करना अब चलते हैं आगे और देखते हैं आगे क्या क्य बिल्कुल हाइवे से लगके आपके लेटन साइट पर आएगा तो हमने सोचा कि आज इसे मिस नहीं करना रिटर्न के वाग तो यहां पर हम आगे पारिंग के लिए काफी सारी स्पेस है यहां पर यह सबसे अच्छी बात है और इसका जो लोकेशन है यह चिखली से थोड़ बहुत अच्छी है क्योंकि यह देखिए सारी चीज़े एक्टम येलो येलो दिखाई दे रही है सुबर सुबर साड़े पांच बजे हम निकले हैं और यह प्लेस उससे भी पहले खुल जाती है और हम यहां पर पहुंचे हैं साथ बजे तो सबसे पहले मैं यह ट्राइ करन आपको पहले कूपन लेना होता है फिर अपने काउंटर पर जाके जो भी आपको चाहिए वाप ले सकते हो यह फाफड़ा यह अगें इट इस सो सॉफ्ट यू नो मतलब क्रिस्ट अड़ सेम ताइम सॉफ्ट और इसके साथ में यह पर यह ग्रीन चैटनी एंड यह करी दी तो आपको जितनी कडी और चटनी चाहिए आप वहाँ पर अलग से काउंटर है वहाँ पर जाके ले सकते हो चलो पहले कडी के साथ में ट्राइब करते है कडी हलकिली मीठी होती है तो उसकी वजह से एकदम एकदम डिफरेंट जाता है फाफ़ा तो अल्रेड है ही अच्छा और इसमें भी बहुत सारी अजवाइन डाली हुए है कि बेसं से बनाया जाता है तो अजवाइन डालेंगे तो पेट के हसाब से भी सही रहता है तो जेखालाल का फेमस फाफ़ा जलेबी मैं यहां खा रही हूं और I'm really excited कि सूरत में आके यहां की फेमस चीजें कई बार खा बहुत ही बढ़ी है अमेजिंग हरा दुनिया पुदीना के साथ में यहां पर कई जगों पर दीन चितनी में पालक भी राली जाती है और जो खामान होता है उसके चूरा भी डाला जाता है इसके टेस्ट अलग हो जाता है और यह फ्राइड हरी मिर्श भी सर्व की हुई है तो चलो अभी एक जलेबी का भी बाइट ले लेते है फाफडा के जाद मीठी जलेबी रमकीन फाफडा सूपर कॉम्बिनेशन अगर आपको भी कॉम्बिनेशन परसंद है ना मुझे कमेंस में बताइए कि कौनसे जगह का फाफडा जलेबी आपको सबसे अच्छा लगता ह जलेबी के जो रेंग हें ना बहुत ज़ाधा पतले ना बहुत ज़ाधा मोटे मीडियम हैं २ ऐ खृम क्रिस्ट्स भी आजन आजे दिघे लिए वो भी आकी बहुत फेमस है तो दिस खमनी बेसिकली खमन से बनाई जाती है और पतला वाला फॉर्म है यह साथ में सेव उपर डाले हुए है राही का तरका है वाव अद्रक का फ्लेवर आ रहा है मुझे इसमें एक तम हलकी सी मेटी हलकी सी खटी और बहुत ही यमी इसक पर खमन जो खमन है यूजिली जो खमन होता है डोकले के जैसा बहुत जादा सौफ नहीं है मगर यह स्पॉंजी है सेव डाले उपर कांदा दिया हुए है और अधरी मिश्डी हुए है फ्राइक हुई है जो परका धिया है बगार जो यहां पर बोला जटर उसकी वीज़े स क्या ही टेस्ट एंवांस हो जाता है तो जिसका बेस है खमन उसमें अगें मुझे अद्रक का फ्लेवर आ रहा है और बहुत ही यम्मी है सारा कुछ फर्स टाइम इतने सारे गुजराती स्नैक्स मैं एक साथ खा रही हूं सूरत में आई हूं इसलिए अधर जब अपने घर प करता है खाने के लिए तो खानवी तो मुस्ली हर स्मीट शॉप में मिल जाती है बड़ इसे इतना सारा गुजराती स्नैक्स को कॉंबिनेशन तो आप गुजरात में आओगे तो ही खाना पॉसीबल है सूरत तो मैंने विजट कर लिया है नेक्स मैं प्लान कर रही हूं मुझ चली मझे बहुत जादा पसंद है इस सो सॉफ्ट एंड फ्रेश थेश बड़िया हलका समझे हरी मिर्श का फ्लेवर आ रहा है इसमें हरा धन्या उपर डाला हुआ सो खुश्बू भी आ रही है तोड़ा से ठीका है बाकी चीजों से से खमनी भी काफी स्मूथ थी यह भी अ आज यहां पर लगी है वो है सेव खमनी जलेबी बहुत ही मज़ा आ रहा है सुबह सुबह यह नाश्टा करने में यह सारी इंजॉई करके आपको मिलूंगी नेक्स्ट प्लेस नेक्स्ट प्लेस जो हम आए है यह है पार्सी डेरी फार्म और यह भी ऑन्द वेट ही आता है बिल्कुल भी आपको हाइवे चोड़ा नहीं है बस लगके ही है पार्किंग स्पेस अवेलिबल है और खास बात यह है ना कि यह सिर्फ रेस्टरांट ने है यहां पे और भी काफी सारी चीज़े है अनिमल्स है होस तो मुझे आते वक दिखाई दिया था और बच्चों के वैसे वाले वाइट कलर के चेहर आपको यहां पर दिखाई दे जाएंगे बहुत ही रिलाक्सिंग वाइब है यहां पर पहुत सारे लोग यहां पर हमेशा आते रहे था इस यूशुली क्राउड़ेड बाद स्टिल यह इतना स्पेशेस है इसके लिए आपको आराम से सटे स्टेर्ण मिल्क यह तो गरम वाला दूध है थोड़ा सा अलग कॉंबेनेशन है यह गरम दूध और यह ठंटा वाला दूध बगर फिर भी हमने ले लिया है क्योंकि हम दोनों एक गरम और यह तंडा दूध पिने वाले साथी है मैंने लिया है बन मलाई बन मसका भी यहां इसके अलावा यहां पे बहुत सारे स्वीट्स हैं, मत्का दई, मिश्टी दोई, रसमलाई, गुलाब जामुन, श्रीखन भी यहां पे अवेलिबल हैं, काफी सारे स्वीट्स आपको यहां पे दिखाई दे जाएंगे, स्नाक्स में यहां पे बटाटा वड़ा एंड करके आचुक है, सो खाने का मन तो है, बट कितना खाएंगे, यह बटाटा वड़ा एंड जो समोसा है, पंजाबी समोसा, यह काफी पॉपिलर है, जिसे मैंने गूगल रिव्यूज में चेक किया था, बट एक और प्लेस है, जहां में इसके बाद जाने वाले हूँ, जिसका साउथ इनन फूद बहुत जादा फेमस है, तो उसके लिए आप ज़रूर वेट करना वीडियो को एंड टक देखना, यहां पे चाट अवेलिबल है, पीजा है, सांविचेस है, और जो अथेंटिक पार्सी में आपको बोड रही थी, तो पार्सी डिशे में कुछ में कोस की चीजे भी है, सलीमा पनीर, पात्रा पनीर, ट्रेडिशनल धनसाग, पार्सी करी, पार्सी ठाली, पार्सी घुपारा, ऐसी सारी चीजे, और सबसे इंपोर्टन चीज, यह पार्सी डेरी फार्म का जो रेस्टरॉंट है, वो ही वेजटेबल यहां पे अपने दिशे में सबसे पहले यह दूदन पफ, सब यह दूदन पफ, सब यह दूदन पफ से मुझे ऐसा लगा था ना की दूद होगा, साथ में कुछ पफ होगा बट यह वैसा नहीं है, I think यह जो यहां पे पीक दिखाई दे रहा है आपको, this is the puff, you know, so let's try this milk, वाओ, सो इकत्मी सॉफ्ट ह जैसा लग रहा है, इसको टेक्शर देखिये, कितना बढ़िया है, वाओ, सॉफ्ट, स्मूथ, जैसे देखने से और उखाने से पता चल रहा था, but इसके इंदर जो फ्लेवर है ना, too good, बहुत ही बढ़िया, थोड़ सा और खाती हूं, फिर आपको बताती हूं, इसके इंदर वनीला वाला फ्लेवर है, कि बहुत ही फ्रेश और अच्छा बढ़िया फ्लेवर आ रहा है, so let me see अंदर दूद कहां से शोरू हो रहा है, पॉफ कहां तक है, I think यह पूरा पॉफी है, okay this is चेड, यहां से दूद शोरू हो रहा है, उसके ऊपर पॉफी है, and let me just have a sip of milk, wow, too good, बहुत ही बढ़िया है, this is a must, must try because यह मैंने आज तक और कहीं न खाया और न देखा, और अब मैं यह ट्राय करने वाली हूँ, बन मलाई, so काफी thick layer दिख रहा है, इसमें मलाई का, fresh मिलाई है, बिल्कुल भी smell नहीं आ रही है, इसमें, बन मुश रशे, एक बनुश सॉस्ट है, तूपी-फूपी दिखाई देला है, मुझे समें बीज बीज में, मैंने दूद का तेश्ट नहीं भुलाने पार हूँ, बस एक चमची गरम वाला दूद पी के देखती हूँ रेगिलर मिल्क वाला टेस्ट है, यह अलग है, तूपी बहुत ही कम है, या मुझे यह पीने के बाद में ऐसा लग रहा है, लेकिन बहुत अच्छा है क्योंकि प्योर है, और यहां पे इंकी डेरी है, वही से यह दूद सोस होता है, और इसलिए यह कॉलिटी में बहुत ही अगर आपको भी यह पॉफ ना दूद अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, ऐसे और अमेजिन कंटेंट के बारे में, स्पेशली फूद के बारे में, तो यह वाला इंजॉय करती हूं, इसके बाद आप से मिलती हू और सबकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, और इसके लिए इतनी पॉपिलर पे प्लेस है, क्राइब होने के बावाजूद भी पीस्फुल है, और स्पेशली दवाश रूम्स आर सो हाईजिनिक और क्लीन, तो चलते हैं अपने नेक्स प्लेश, और यह सूरत से मुंबई की तरफ जाते हुए हमारा मेक्स स्पॉर्ट जो है अनाम रेस्टरंट और यह भी मैं जो फेट ने मुटे सजेस्ट किया था, कि चाहे कितना भी पेट भरा हो, इस स्पॉर्ट को मिस्स नहीं करना है, इनके स्पेशल बटाटे वड़े के लिए, जो बहुत ज़दा फेमस है, मैं यहां पर देख रही हुँ ना, तो जितने भी लोग यहां पर बैठे हुए है, सबके टेबल बे बटाटा वड़ा है, और मैंने वो ओर्डर किया था, साउथ इंदेनिंग का बहुत स्पेशल है, तो मैंने और किया है, बट बटाटा वड़ा जो इननों ने दिया हो था कि सबजी तो मुझे दूर से ना, इसमें हींगी खुश्भू आ रही है, आइकन जी अनियन्स एंड टमेटो तो एक बाइट लेते हैं, दोसे के साथ में आलू की सबजी का, बहुत ही अच्छा मसाड़ हो सा यह, इसके सबजी है ना, इट इस सो यमी, प्लेन बॉइड का होता है, इसमें, राई एंकरी बता, अब यास टमाटर जिससे में आपको बोला, बट इस इस सो, सो डिलिश्यस, बहुत ही अच्छी है, दोसाब यह फ्रेश है, बिल्कुल भी खट्टा पन नहीं है, इसके आटे में, रिली यमी, कोकेन चटनी भी एकदम फ्रेश है, और थिक चटनी है यह, आइन सांबर में ट्राई कर लेते हैं, हल्का सा मेठा सांबर है और धन्ये के खुश्वार है इसके अंदर, जो अची लग रही है, so I'm gonna finish this, and उसके बाद मेरा most awaited dish, जो मैं घर से निकली हूँ, तब से वेट कर रही हूँ कि वापस आते वाद कि आगा ब इस बार यह बहुत जादा गरम है, और एकदम हाथ में उठाने भी नहीं हो रहा है, साथ में इन्होंने सर्व किये यह, रेड सुकी चटनी, जो यूजली सर्व की जाती है, पटाटे वड़े के साथ, एकदम फाइली रेड कलर दिख रहा है इसका, बट यह जो रेड कलर है यह आता है कश्मीली मेच से तो तीखी जादा होती नहीं है यह वाली चटनी उजली, तो क्रिस्क कवर इसका दिखाई दे रहा है, और यह उपर ऐसे आ जाते है, जो इस पर उठते यह फ्राइ करने में बेसन का जो रहत है, वो मिझे बहुत ही अच्छा लगता है, जो क्रि तरकी डाल एंड राइक का तड़का है, हरे तन ये के खुष्पू आ रही है, अच्छी सी, एक बाइट लेती हूं इसका, इसमें आलू कैसे पीसे लिखाई दे रहे है, मुझे, एक बाइट लेते हैं, बड़े का सिर्फ, चेक्नी के साथ में, सुपर्ब, तो यह में, बहुत ही टेस्टी, जो आलू की सबजी है, उसमें जो लसुन की खुष्भू आ रहे हैं, जो प्रपोर्शन डाला है, उन्हें एक डम सही है, नामाक मिर्श हर चीज विल्कुल सही, और जो ब्लसन का जो कवार है, वो भी एक डम सही, ना पतला है, तो जिसकी विज़े से, वो कभी कच्छा लगता है, या कभी तेल पी लेता है, वैसा नहीं है, बहुत ही बढ़िया बटाटा वड़ा है, तो यह सबसे बड़ा जो इसका हाइलाइट है, वो है, इसका साइज, साइज आफ दा बटाटा वड़ा, आप भी देखके बिल्कु I hope आपको भी बहुत मज़ा आया होगा वीडियो देखने में, जर्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे, मुझे बताइए कि सबसे अच्छी अच्छी प्लेस और खाने की चीज़े आपको कौनसी लगी है, इस वीडियो में, अगर आपने मेरा सूरतना वीडियो मिस कर दिया